विल्कम बेक एस्पेक्ट्रम आईस क्लास में आपका स्वागत है पिछले क्लास में हम लोग इवुलूशन चेप्टर का चर्चा किये थे इवुलूशन में कंसेप्ट ही लिए थे कि सरल जीब से जटिल जीब के विकास की परकरिया को उद्विकास या इवुलूशन कहा जाता है उद्विकास के संदर में सबसे पहला मत देने वाला बैग्यानिक लेमार्ग थे उसके बाद डार्वीन आये डार्वीन अपने विचा दार्वीन एक ग्रीक के विद्वांद है जबकि लिमार्ग फ्रांसीसी थे लिए डार्वीन अमेरिका के दक्षीन अमेरिका के पस्चिम तर्ट पर पेरु है पेरु के पस्चिम भाग में परसांत महासागर है और उसी परसांत महासागर में गैलापेगस दीप समू है जहा पर फिंच नामक पक्षी रहता है और चौदा टापू में चौदा परकार के परजाती पाए जाते हैं और सभी परजातियों के पुर्वज पिरू में अभी भी रहते हैं बिभीन परकार के जीव जन्तू स्टापू पर हैं डार्वीन कई बरसों तक अध्यन करके अपना बक्तब दिये और उद्विकास से समन्धित उन्हें जनक के रूप में जाना जाता है लेकिन जब डार्वीन अपना सिधान दिये थे उसमें उनका काफी बिरोध हुआ था जो कि दुनिया और्थोडॉक्स था गौड पर भरोसा था ऐसा बोलने वाले को सजाय मौथ हो जाता था डार्वीन ने अपने बकतब में जो कहा उसका में पॉइंट जो है बिंदू है उसको समरी कर दिये हैं कि पहला पॉइंट उसने बताया कि जीवों में संतानुपत्ति की परचुर छमता इनर्मस पावर आप रिप्रोड़क्शन या ओभर प्रोड़क्शन भी बोलते हैं इ इसको डिटेल करेंगे पहले पॉइंट को देख लें दूसरा पॉइंट उसने दिया अस्तित के लिए संघर्स यानि अस्टागर फॉर एक्जिस्टेंस तिसरा पॉइंट उसने दिया सामर्थ की उत्तर जीविता सर्भायवल आप दाथी टेस्ट चौथा पॉइंट में है पांचमा पॉइंट है प्राकृतिक चेहन यानि बातावरन के परती अनुकुलन और लास्ट सीक्स पॉइंट है नए परजातियों का उद्ध है औरिजिन आप न्यू स्पेसीज अब ये पॉइंट के द्वारा डार्वीन जो है अपने थाउट को विचार को ब्यक्त किया परजनन की अपार छमता डार्वीन के अनुसार किसी भी जीव में परजनन की अपार छमता होती है जिसके कारण उसकी जनसंख्या में लगतार बिर्धी होती है परजनन की अपार छमता का रिजल्ट है कि जनसंख्या नी पॉपलेशन जो है इनक्रीजिंग ओर्डर में रहत भोजन का समस्या अवास का समस्या परजनन का समस्या बातावरन के साथ समस्या इसके लिए दूसरा पॉइंट आ गया कि अस्तित के लिए संघर्स कि जनसंख्या बरने के कारण जीव जनतू आपस में संघर्स करने लगते हैं और यह संघर्स जो होता है वह भोजन के लिए हो सकता है आवास के लिए हो सकता है परिजनन के लिए हो सकता है या फिर बातावरन के साथ संगर्स हो सकता है कि बातावरन में परिवर्तन होता है तापमान घटता है बढ़ता है हिंदिटी घटता है बढ़ता है यह जल मंडल अस्थल मंडल है तो परिवर्तन होने से जीव जन्तू संगर्स करते हैं उस बातावरन के साथ अब ये संघर्ष को हम दो भाग में बाढ़ सकते हैं एक है इंटर अस्पेसिपिक और दूसरा है इंटरा अस्पेसिपिक इंटर का मतलब इन बिट्विन यानि विभिन परजातियों के बीच जब संघर्ष हो उसको इंटर अस्पेसिपिज बोलते हैं बिभिन परजातियों के बीच इंटरा का मने विदिन होता है मतलब समान परजातियों के बीच कि मान लिजिए कि हम अपने घर के बाहर भोजन कांस फेकते हैं तो कई कुटा उसमें दोड़ जाता है कारण है कि भोजन का मात्रा कम है कुट्टा का संख्या जादे है इसलिए भोजन गरहन करने के पहले आपस में वह संघर्ष करते हैं कौन गरहन करेगा तो समान परजाती के बीच होगा तो इंटरा स्पेस्पिक हो जाएगा, कुत्ता और अन के बीच होगा तो इंटर हो जाएगा, या मनुस और अन के बीच होगा तो इंटर हो जाएगा, मनुस मनुस के बीच होगा तो इंटरा हो जाएगा अब जन्सेंख्या लगातार बढ़ता है इसको हम समझ सकते हैं कि हाथी जो काफी धीमी गती से परजनन करने वाला जीव है जन्दली 90 से 100 साल एक हाथी जीवित रहता है अधी एक जोड़ा हाथी 90 साल में आस्तन 6 बच्चे को जन्म देती है फिर अगले 90 साल में 6 गुना 6 फिर अगले 90 साल में 36 गुना 6 जो लगभग 8000 के आएगा पूरा आंग की इस तरह का आएगा तनी 8000 हाथी कितना बर्स क्रोस किया एक दो तीन चार पांच बार 90 लिखें यहने 450 बर्स क्रोस करा है एक जोड़ा हाथी को लिए है तो 450 बर्स में एक जोड़ा हाथी से लगभग 8000 हाथी बन गई लेकिन सभी हाथी जीवित नहीं रहते हैं संगर्स के दौरान कुछ मरते हैं उसी परकार मक्हियां जो है तीन हजार के लगभग अंड़ा देती है जीवन काल तीन महिना है तो हर तीन महिना से 3000 को हम गुना करते जाएं तीन महिना में तो वो बढ़ते चला जाएगा कुछी बर्थ में अतना मक्षी होगा कि इस पिर्थी पर खाली मक्षी दिखाई देगा पौधा का बात करें कि पौधे में पराक्कन हजारों के संख्या में निकलते हैं सभी पराक्कन अधि फर्टिलाइज कर लें नया प्लांड बनाने में सक्षम हो जाए तो उसी पर जाती का प्ल पास का परजनन का बातावरन का इस कारण से सभी जीव जो है अपने अस्तित को नहीं पचा पाते हैं तो डार्वीन का तीसरा पौइंट है कि सर्भायवल आप दा फिटेस्ट काफी चर्चित पौइंट है कि सामर्थ की उत्तर जीविता कि इस संघर्ष के दौरान जो पौइंट या सामर्थ वान या फिटेस्ट होते हैं वो अपने अस्तित को बनाए रखने में सक्षम होते हैं सर्भाईवल आप दा फिटेस्ट सर्भाईव वही करता है जो सबसे फिटेस्ट है फिट में भी फिट है यानि फिटेस्ट है यानि कुत्ता का दी हम बात करते हैं तो उस कुत्ता में तरह तरह का कुत्ता है को अस्ट्रॉंग है को विक है तो जो अस्ट्रॉंगर कुत्ता है वो भोजन लड़के ले लेता है उसको पोशक तत्मिल जाता है जो विकर है वो पीछे से आता है को पोशन का सिकार होता है उसक ठीक कंपडिशन के तरह है कि अभियार्थी का संख्या लाखों में है सीट का संख्या कम है एक जामनेशन बोड कोश्चन दे दिया सभी दिमागी संघर्स करते हैं लेकिन बात तहा है कि उस संघर्स में वही सक्षम होगा आगे आएगा फिटेस्ट होगा सरभाइव करेगा ज को दाव के आगे बढ़ेगा तो प्रकृति में भी यही होता है अब यहां पर पॉइंट आ गया कि विभेद तथा अनुबंसिक्ता जैसा कि हम कुट्टा को धर्म नागे चलना है कि यह स्टॉंगर वीकर तो कोई भी परजाती लिया जाए तो सभी परजाती के जो मेंबर है वो एक समान नहीं होते हैं कुट्टा को लें तो कई भेराटी का कुट्टा मिलता है अधि हम गाय भायस को लें मनुस को लें तो सभी मनुस एक समान नहीं होते हैं रंग रूप लंबाई सोभाव खान पान अलग-अलग है तो उनमें भेरियेशन पाए जाता है विभेद प पुदल जाता है जो विभीन्ता है वो अनुवांसिक हो जाता है अगले पीड़ी में कनवर्ट हो जाता है लास्ट अगला पॉईंट है प्राकिर्टिक चैन जा बातावरहन के परति अनुकुलन एक सबसे बेस्ट पॉइंट डार्वीन का है यह इतना इंपोर्टेंट पॉइंट है कि डार्वीन के सिधांत को नेचरल सेलेक्शन का सिधांत भी कहा जाता है अब यह जो परक्रिया देखाया गया है उसको step by step समझिये कि जन संख्या में बिर्धी हुआ उसके बाद अगला परक्रिया हुआ संघर्स हुआ संघर्स होने के बाद जो सक्षम जीव है वो सरभाईव कर गया तो सक्षम जीव सरभाईव कर गया उसके बाद variation आया अच्छा खराब का कमजोड मजबूत का नेचर क्या किया कि उसमें से जो अच्छा quality वाला है उसका selection कर लिया और जो weaker है unfit है उसका rejection कर दिया जो fittest है उसका selection कर लिया और जो unfit है उसका rejection कर दिया कि एक तरफ selection उसका ultra meaning है rejection कुछ का selection अधिकांस का rejection जैसे examination में देखेंगें, competition है, तो कुछ seat है, लाखों के संख्याओं अभिभारती है, तो examination board कुछ का selection किया, अब struggle किया सब दिमागी, प्रकृति उसी परकार, सभी जीगों को select नहीं करती, प्रकृति संघर्स करा देती है, और उसमें जो संघर्स में सक्षम होते हैं, उसका selection क करता है, बाद मांकि उसका rejection कर देता है, ठिक competition के तरह चलना है, प्रकृति में बार-बार मौका नहीं मिले, इसलिए इसको natural selection कहा जाता है, अब natural selection क्यों है, यह सारा प्रकृति का ही काम है, कि वो जंसंख्या का छमता लिमिटेड कर दिया, संघर्स करा दिया, जो सक्षम है, वो सरभाईव किया, जो fittest है, और उसका selection कर लिया, और बाद मांकि का rejection कर दिया, अब ऐसा प्रकृति क्यों किया, तो यह पिर्थवी जो है, इस पिर्थवी का environment, अस्टेटिक नहीं है, constant नहीं है, जल मंडल, अस्थल मंडल, बायु मंडल, सभी परिवर्तन सील है, अब अस्थल मंडल का बात करेंगे, तो पहले Southern नेरिया में जादे था, आज की रिट में Northern नेरिया में जादे है, इस से waste migration है, प्लेट टक्टोनिक में हम लोग पढ़ते हैं, यह migration होता है, आज मरू अस्थल है, कल जंगल बन जाएगा, आज पहार है, कल पहार बन जाएगा यानि जोग्राफिकल चेंजिंग मस्ट है, नीचे का लेयर ऊपर, ऊपर का लेयर नीचे, यह long term effect है, तो environment is always changeable, अब एक statement आ गया, कि बातावरन हमेशा परिवर्तम सील है, और प्रकृति जान रहा है कि आने वाला बातावरन कैसा होगा, तो उस बातावरन में कमजोर जीव सरभाईव नहीं कर पाएगा, इसलिए जो सक्षम है, जो संघर्स करने में कामियाव है, उसको मौका दिया जाता है, कि इस अगले वातावरन में रहे, बादमाकी को यहां से हटा दिया जाता है, नेचर का भी एक मजबूरी है, कि उसको जीवन चलाते रहना है, और जीवन क चलाते रहने के लिए वो वीकर को कमजोल को अनफिट को मौका देना नहीं चाता है, इसलिए जो फिटेस्ट है, उसको जनरेशन को आगे बढ़ता है, अनफिट को हटा देता है, इसका कारण क्या है, कि कारण है कि इंभार्मेंट is always changeable, तो इंभार्मेंट चेलिवल है, तो environment is always tangible अब फर next environment आने वाला जो environment है forthcoming environment है उसके लिए वो नए परजाती नए सक्छम जीव को selection कर लिया अब इस कारण से जब variation हो गया काफी variation हो गया variation होते होते वो नए परजाती के रूप में उसका प्राधा हुआ तो एक तरफ selection एक तरफ rejection यही कारण है कि इस्पिर्थी पर कई जीव बिलुप्त हो चुके हैं जैसे डानासोर, डोडो, आर्कियोप्टरिक्स और नेचरल रिजक्षन होगी और कई जीव जन्तू संकट गरस्थ हो गए हैं भारतिय पांडा, गेंडा, मगरमच, कच्छुआ, डॉल्फीन, जंगली गधा, उजला बाग, एस्याई हाथी, उरने वाला गिलहरी जो साथ में पायता है निलगिरी, परबत के आसपास यह सब जो है, संकट गरस्थ हैं, संख्या घट रहा है, वो संगरस्थ नहीं कर पा रहे हैं, तो नेचर ऐसे जीव जन्तू को लाइक नहीं करता है, इसलिए इसको हम नेचरल सलेक्षन की रूप में जानते हैं डार्वी ने तो प्राकृतिक चैन का सिधान दिया, लेकिन हम कुछ उधारन यहाँ पर देख लें, प्राकृतिक चैन का जो बेस्ट एक्जामपूल माना जाता है एक्जामपूल्स यानि उधारन नेचरल सलेक्षन का पहला उधारन है, इन्रस्टियल मेलानीज्म अब इसको समझेए ब्रिटेन सत्रमी सदी के बाद का घटना है, अधोगी करांती हुआ था अधोगी करांती में काफी उध्योग लगे, जिससे बायू मंडल में एसोटू गैस की मात्रा लगातार बढ़ते जाने से ब्रिक्स पर रहने वाला लाइकेन, जो क्रीमी हॉइट था उसका कलर चेंज हो गया ब्लैक में लाइकेन एक प्लांट है, जिसको पॉलूशन इंडिकेटर प्लांट भी करते हैं जो बायू मंडल में एसोटू गैस का डिटेक्शन करता है और वो अपने कलर को चेंज कर देता है इस लाइकेन पर यह वाइट क्या है तो लाइकेन है सेक हिंडि में बोलते है एक कीट रहता था जिसको मौथ करते हैं तितली के थरह होता है अब इस मौथ का भी कलर हुआट इस था क्रीमी वआट तो kid adaptation क tweak करते हैं, कि जिस color का plant है वो अपने body को उसी इस color का बना लेते हैं ताकि उसका कोई enemy उसको नहीं समझ पाए या वो किसी का सीकार करे तो नहीं समझ पाए, मौत कववा से बचने के लिए उसी color के liken पर रहता था तो कववा इसको नहीं खाता था कन्फीजन में लेकिन अधोगी करांथी के कारण S2 गैस बरने से इस लाइकेन का कलर हो गया बलेक बलेक पर हुआइट मौथ रहेगा तो कववा देख लेगा उसको खा जाएगा अब उसके लिए अस्तित का बात हो गया अस्तित को बचाय रखने के लिए उसने संघर्ष किया अब वो मौथ क्या किया कि अपने सरीर में मेलानीन पिगमेंट का फॉर्मेशन कर लिया मेलानीन जो है बलेक कलर का पिगमेंट है यानि वो भी काला बन गया तो वाइट से काला बना और अपने जीवन को बचाने में सक्षन हुआ, इसलिए इसको कहा गिया industrial melanism, melanin से टर्म बन गिया melanism, और धोगी करांती से industrial, industrial melanism is the best example of natural selection, the second example which is important in human beings, that is, सीकल सेल अनिमिया, पुरानी बात है कि अफिर्का के जंगल में काफी मच्छर हुआ करते थे, मच्छर के काटने से malaria नामक बिमारी होती है, मच्छर के लार गरंथी में प्लाजमोडियम प्रोटो जवा नामक पर जीवी रहता है, और वो प्लाजमोडियम मच्छर काटने के दवरान जो है मनुस के रक्त में परवेस करता है, लीवर में जाता है साइजॉंट बनाता है और अपना संख्या बढ़ाता है हुमेन का नॉर्मल आर बीसी जो है गोलाकार और उभाय अवतल बाय कनकेव होता है इसी पर पलाजमोडियम सरभाइब करता है लेकिन वहां जीन मीटेशन के कारण इस आर बीसी का आकार जो है हसिया हो गिया सीकल सेफ हो गिया धान काटने वाला हसिया जो हता है सीकल का मतलब होता है सीकल सेफ आर बीसी जब बन गिया तो इस पर मलेरिया परसाइड जो है पलाजमोडियम वह सरभाइब नहीं कर पाया यानि निसकर्स निकला कि जिस बैक्ति को सीकल सेल एनेमिया है उसको मले हेटरोजाइग से अजादे होगा साछ्थ में रहेकंगा लगा तो जानलेब होंने ये हेट्रोजाइगत अवेस्था में रहेगा तो ये बर्दान और यूजे िभानीused चैनल सुलमल नहीं हों है नेचरल सलेक्षन का अपवाद भी जिसको हम आर्टिफिसियल सेलेक्षन के रूप में जानते हैं नेचरल सेलेक्षन का अपवाद आर्टिफिसियल सेलेक्षन कृत्रीम चैन किरित्रिम चेहन का मतलब ये हुआ कि मानव जनसंग्या में प्राकिर्तिक चेहन का सिधान्त पूर्णतह लागू नहीं होता कारण अब इसका क्या है? कारण है साइन्स एंट टेक्नलोजी का विकास कि जब से साइन्स एंट टेक्नलोजी बिक्सित हुआ है तब से पूरे बिस में मानव का जनसंग्या बढ़ने लगा है मेडिकल फैसलिटी अंटिवाइटिक का परियोग भैक्सिनेशन रक्त आधान किरत्रीम अंग परत्यारोपन ये सारे चीज हैं जो मानव को प्राकिर्तिक आबदा से बचा लेते हैं ये जतना सारा चीज जो है जो बैग्यानिक सादन है मेडिकल फैसलिटी है वो प्राकिर्ति को चुनोती देता है इसलिए मानव जनसंग्या ओधोगिक समाज में आधनिक समाज में बढ़ता है लेकिन अधी हम जनजातियों का बात करें तो जनजाती प्राकिर्ति वादी होत प्रकृतिक चेन का उसका उधारन हम दिये अब इसका कुछ आलोचना किया गया है डार्वीन का उस आलोचना को हम पॉइंट बद यहां कर रहे हैं पहला पॉइंट हम लेते हैं कि इन्होंने विभिंता की बात की लेकिन यह कीज परकार आता है नहीं बताया कि भेरियेशन का साथ डार्वीन करते हैं लेकिन विभियेशन आने का कारण क्या है क्यों आता है इसका डिटेल उसने नहीं किया यह इसका खामी है दूसरा पॉइंट में इसने कहा कि इन्होंने विभेद को मुद्दा बनाया है लेकिन विभेद यानिवेशन को उद्विकास के लिए चोटे चोटे हैं कि यहे आगले जनेर्शन में नहीं जाता है इसकी ब्याख्या डार्वीनjay की ती उमेठ आउगों की चरचांई की जो उद्विकास का परमुक कारण माना जाता है लमार्क का जो बक्तब تھां उसमें आफसेसी एक परमुक मुद्दा था कि use and disuse of organ के बारे में उसने चर्चा की थी लेकिन डार्वीन जो है अब सेशी के बारे में नहीं बताया का अधिक करते हैं तुसके अकार में बिरदी हो जाती है उसके उल्टा जिसमें कम यूज करें नहीं करें उसके अकार घठता है अब सेसी होता है और लास्ट में उसका या कालोचना चोथा पॉइंट है कि Darwin ने देहिक कोशी का यह बॉडी सेल यह सोमेटिक सेल और जलन कोशी का यह रिप्रोड़क्टिव सेल यह गयमिट में अंतर अस्पस्ट नहीं किया है डार्वीन का पैंजेनेसिस का सिधांत इसके विफृत है डार्वीन ने एक सिधांत और दिया है पैंजेनेसिस उनका कहना था कि पैंजीन एक वर्ट दिया उसने कि पैंजीन जो है एक सुक्ष मक्कन है जो जीव के अंगों में रहते हैं और रक्त परवा के द्वारा ये जो ह कुटमन जो अधनी का स्टड़ी है आध्यन है से पता चलता है कि उत परीवर्त अंतापरजनन इनब्रीडिंग और जीनिये अफ्सरन जेनेटिक डिफ्ट आदी भी इसके लिए जीमिवार है आनि जब हम पढ़ेंगे संसलेशनात्मक सिधान तो ये तीनों पाइंट काफी इंपोर्टेंट रखता है जिसमें जीन मिटेशन जो है काफी इंपोर्टेंट है कि इवुलूशन के लिए रिस्पोंसिबल होता है आईसी चर्चा डार्विन नहीं की थी लाकि डार्विन का ही मजबूरी था कि उस समय ना साइटलोजी था ना जेनेटिक्स था ना बायो केमेस्टी था ना बायो टेक्नलोजी था माइक्रो बायोलोजी नहीं था तो इस कारण से डार्विन जो एवलेवल था स्टेडी मेटरियल उस अनुसार वो बहुत बड़ा काम किये लेकिन आज जब हम माइक्रो लेवल पर जाते हैं तो और भी कई फेक्टर हैं उसके बावजुद भी डार्विन का जो यह सिधान्त है काफी प्रासंगिक है तो इसकर्स में हम लेते हैं कि इन अलचनाओं के बावजुद आज भी डार्विन बाद नए पर नए परियोग हो रहे हैं इनके अनुआयों ने फॉल्वर्स ने इस सिधान्त पर उनसंधान कर इसे आगे बढ़ाया जिसे नब डार्विन वाद कहते हैं कि इसका कुछ तो कॉमेंट हुआ लेकिन कॉमेंट होने के बावजूद आज के डेट में नेचरल सेलेक्शन जो है सर्भाइबल आप दा फिटेस्ट है वो काफी प्रासंगिक है इसलिए इनके फॉल्वर जो है इसके निगेटिव को हटा कर जिसका जो पोजेटिव है उस को हम लोग नव डार्वीन वाद कहते हैं जिसकी चर्चा हम अगले कलास में करेंगे अब इस वीडियो को आप अराम से लाइड डाउन कर लिजेगा और कोस्चन का जो फॉर्मेट है कि उद्विकास से क्या समझते हैं इस संदर में डार्वीन के द्वारा दिये गए सिधान तो की चर्चा करें या डारेट कोस्चन होगा कि डार्वीन वाद क्या है अलोचना तमक ब्याख्या करें अब आलोचना लिखे ना लिखे चर्चा भी करें तो आपको सारा चीज़ देना है अलोचना भी देना है और अराम से पॉइंट बद इसको मैनेज करना है इस पांच जारी रहेगा चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर करें जैहिन